सावन में इन पांच राशि वालों को मालामाल करेंगी मां लक्ष्मी। श्रावण मास का धार्मिक के साथ साथ ज्योतिषीय महत्व भी है। इस महीने में भगवान शिव की पूजा विशेष रूप से की जाती है, इसलिए इसे महादेव का महीना भी कहा जाता है। इस बार श्रावण मास 14 जुलाई से 11 अगस्त तक रहेगा। इस महीने में कुछ राशि वालों पर देवी लक्ष्मी की विशेष कृपा रहेगी। ऐसा ग्रहों के संयोग के चलते होगा। सावन का महीना मिथुन राशि वालों के लिए बहुत ही खास रहने वाला है। इस राशि वालों को इस महीने में धन लाभ के विशेष योग बन रहे हैं। इसी राशि में लक्ष्मी नारायण योग भी बन रहा है, जो बहुत ही शुभ फल देने वाला है। इस राशि वालों को कोर्ट कचहरी के मामलों में सफलता मिल सकती है। अगर लंबे समय से कहीं पैसा अटका है तो वो भी मिल सकता है। सिंह राशि। सिंह राशि पर अभी सभी ग्रहों की शुभ दृष्टि है, जिसके चलते इनके मान सम्मान में वृद्धि होगी। नौकरी पेशा लोगों को मनचाही सफलता और पद मिलने के योग इस समय बन रही हैं। सेहत से जुड़ी कोई परेशानी है तो वो भी इस समय दूर हो सकती है। पुराने इन्वेस्टमेंट का फायदा इस समय मिल सकता है। ससुराल पक्ष से कोई महंगा उपहार मिलने से मन प्रसन्न रहेगा। सावन माह तुला राशि के लोगों पर देवी सरस्वती और लक्ष्मी दोनों का आशीर्वाद बरसेगा। इस राशि के विद्यार्थियों को प्रतियोगी परीक्षा में सफलता मिलने के योग इस समय बन रहे हैं। जो लोग राजनीति से जुड़े हुए हैं, उन्हें कोई बड़ा पद इस समय मिल सकता है। पैसों से जुड़े मामलों में भी देवी लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। कुल मिलाकर इस राशि वालों के लिए ये समय बेहद अनुकूल है। धनु राशि के लोगों के लिए सावन का महीना शुभ फल देने वाला रहेगा। नौकरी में प्रमोशन के साथ साथ मनचाही जगह ट्रांसफर भी हो सकता है। बिजनेस में कोई बड़ी डील हो सकती है जो भविष्य में भी आपको फायदा पहुंचाएगी। संपत्ति खरीदना चाहते हैं तो ये समय अनुकूल है। इससे आपको निकट भविष्य में शानदार लाभ होने के योग बन सकते हैं। मीन राशि के लोगों पर पूरे महीने मां लक्ष्मी मेहरबान रहेंगी। इस राशि के लोग जितना दान करेंगे उससे कहीं ज़्यादा इन्हें मिलेगा। पैतृक संपत्ति से जुड़े मामले सुलझने से अचानक बहुत बड़ी रकम आपके पास आ सकती है। सेहत से जुड़ी परेशानी है तो वह भी दूर हो सकती है। वाहन संपत्ति खरीदने के लिए ये समय ठीक है। पहले की गई मेहनत का फल इस समय मिल सकता है। धर्म कथाएं के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो ज़रूर करें। धन्यवाद।